Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप LED bulb के अगर ड्राइवर खराब है तो उसे आप बड़े ही आसानी से repair कर सकते हैं। इससे पहले मैंने अपने चैनल में और एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको डिटेल में समझा दिया कि हमारा LED bulb कैसे काम करता है, क्या क्या कंपोनेंट है और LED bulb में क्या खराब होता है, मतलब कैसे डिटेक्ट करें कि आपका LED bulb का ये LED एस एम डी खराब है या फिर ये ड्राइवर खराब है। तो अगर आपने उस वीडियो को अब तक नहीं देखा है तो प्लीज जाके सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में आपको शो कर रहा होगा। तो चलिए आज का इस वीडियो शुरू करते हैं। ये रहा हमारा बल्ब होल्डर। अब इसमें मैं इसको इंसर्ट करता हूँ। देखिए बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है। तो पहला स्टेप आपको ये करना है कि इसके डिफ्यूजर को आपको ओपन करना होगा। तो इसको ओपन करने के लिए थोड़ा ऐसे प्रेस करके ऐसे फटाक से ये निकल जाएगा। देखिए बहुत ही आसानी से निकल गया। तो अब हम इसको फिर से इसके अंदर इंसर्ट करेंगे और इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करेंगे, दो टर्मिनल में कितना वोल्टेज आ रहा है। अब मैं मल्टीमीटर को थाउजेंड वोल्ट डी सी में सेट कर लिया है। तो चलिए अब इसको टेस्ट करते हैं आउटपुट। देख, इसका आउटपुट वोल्टेज बीस वोल्ट दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा इस LED bulb का ड्राइवर ही खराब है। तो हमारा सेकेंड स्टेप ये है कि हमको ये वाला जो प्लेट होता है इसको निकालना होगा।
तो उसके लिए मैं ये दो वायर को डीसोल्डर कर रहा हूँ, जिससे कि मैं ये प्लेट को आसानी से निकाल पाऊंगा। अब इसके साइड में ये जो वाइट वाइट होता है ये ग्लू होता है, इसको हम स्क्रू ड्राइवर के मदद से निकाल लेंगे, जिससे हमारा ये प्लेट आसानी से निकल आएगा। आपको ठीक वैसे ही करना है जैसे मैं कर रहा हूँ, तो आप भी इसको बहुत ही आसानी से निकाल पाएंगे।
अब इसको तो हमने निकाल दिया है। अब इसके दो ड्राइवर को हम ये दो पॉइंट को डीसोल्डर करके इसको ऐसे निकाल लेंगे। तो ये रहा हमारा सोल्डरिंग आयरन।
अच्छे से हमको ये सारा सोल्डर हटाना होगा, जिससे कि हमारा ड्राइवर बहुत ही आसानी से निकल पाएगा।
अब मैंने इसमें से ये ड्राइवर निकाल दिया है। तो आपको इसका बेसिक समझा देता हूँ कि ये कैसे हमारा काम करता है।
इस सर्किट का काम करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। बस इसके इनपुट में हम जब दो सौ बीस वोल्ट ए सी सप्लाई देते हैं, वो दो सौ बीस वोल्ट ए सी सप्लाई को डी सी में कन्वर्ट करता है। डी सी को स्टेप डाउन करके वो हंड्रेड वोल्ट के आसपास आउटपुट हमको देता है।
तो तो फ्रेंड्स, हमारे LED driver में जो चीज़ सबसे ज़्यादा खराब होता है वो होता है हमारा ये फ्यूज रजिस्टर। ये लगभग हमारा सैंतालीस ओम का होता है और ये वन वाट का भी होता है और ये टू वाट का भी होता है। अगर आपका LED bulb सात वाट से ऊपर का है तो ये रजिस्टर जो लगा लगा होता है ये हमारा टू वाट का होता है। तो मैक्सिमम टाइम यही खराब हो जाता है। ये क्यों खराब होता है ना, इसके पास में जो ये ग्रीन कलर का दिख रहा है इसे हम एम ओ बी बोलते हैं।
तो इस एम ओ बी का काम यह है कि अगर इसके रेटेड वोल्टेज से ज़्यादा इनपुट इसको सप्लाई में मिलेगा तो ये जो दो टर्मिनल है ये आपस में शॉर्ट कर लेगा, जिससे कि हमारा आगे का LED driver खराब नहीं होगा, मतलब आगे का कोई कंपोनेंट हाई वोल्टेज के कारण खराब नहीं होगा। तो इसका यही काम है। तो अगर ये शॉर्ट हो गया हो जाता है तो उसके साथ हमारा ये फ्यूज रजिस्टर भी खराब हो जाता है। इन बस इन दोनों को चेंज करने के बाद हमारा ड्राइवर पूरी तरह से ठीक हो जाता है। तो मैक्सिमम टाइम यही दोनों ही खराब होता है। तो चलिए अब हम इन दोनों को टेस्ट कर लेते हैं कौन सा हमारा खराब है। तो इसको टेस्ट करने के लिए हमको मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में लगाना होगा, फिर रजिस्टर के दो टर्मिनल के अक्रॉस हमको चेक करना होगा। अगर ये बीप दिया तो हमारा ये रजिस्टर ठीक है, वरना ये खराब हो चुका है। देखिए ये बीप नहीं दे रहा है तो इसका मतलब ये है कि हमारा ये रजिस्टर खराब है। फिर एम ओ बी को चेक करने के लिए हमको इस दोनों टर्मिनल में चेक करना होगा। अगर ये एम ओ बी बीप दिया तो इसका मतलब है कि एम ओ बी हमारा खराब है। तो ये रहा इसके दो टर्मिनल, मैं इसको चेक कर लेता हूँ। देखिए ये अब बीप कर रहा है, तो हमारा इसका मतलब ये है कि हमारा एम ओ बी भी खराब है। तो अब हम बस ये एम ओ बी और इस रजिस्टर को रिप्लेस कर लेंगे, जिससे कि हमारा ड्राइव बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
तो अब मैं इसका एम ओ बी और फ्यूज रजिस्टर को निकाल देता हूँ।
तो मेरे पास नया तो नहीं है, तो मैं इस पुराने सर्किट से इन दोनों को यूज करूंगा। इस दोनों का बिल्कुल ठीक है। तो अब मैंने इन दोनों को पुराने वाले सर्किट से निकाल दिया है, तो अब मैं ये दोनों को यूज करूंगा। अगर आप फ्यूज रजिस्टर खरीदेंगे तो ये आपको एक से डेढ़ रुपये पड़ेगा और ये आपको आसानी से इलेक्ट्रॉनिक शॉप में ये दोनों मिल जाएंगे।
तो हमारे इस driver circuit में बस ये दो कंपोनेंट ही खराब थे, तो इन दोनों कंपोनेंट को चेंज करने के बाद हमारा ड्राइवर ठीक हो जाएगा। तो बाकी कंपोनेंट के ऊपर मैं अलग से डिटेल में और एक वीडियो लाने वाला हूं, जिसमें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि कौन सा कंपोनेंट खराब होने पर क्या-क्या प्रॉब्लम होता है और आप कैसे इन सबको बड़े ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। और मैं इन सब कंपोनेंट को डिटेल में समझाने वाला हूं, तो उसके लिए अलग से और एक वीडियो बनाना पड़ेगा।
अब हम इसको सिंपली इसके अंदर ऐसे फिट कर लेंगे, जैसे ये था, इन दोनों को फिर से सोल्डर कर लेंगे।
अब मैं इस driver circuit को अच्छे से सोल्डर कर देता हूं जैसा ये पहले था। अब हम LED driver के आउटपुट के दो वायर को हम LED में कनेक्ट कर लेंगे जैसा वो पहले था। पॉजिटिव को पॉजिटिव में, नेगेटिव को नेगेटिव में हम कनेक्ट कर लेंगे। अब इस डिस्क को अच्छे से प्रेस करना है जिससे ये फिट हो जाएगा अपने बॉडी में अच्छे से।
अब मैं सोल्डर कर देता हूँ पॉजिटिव को पॉजिटिव साइड में और नेगेटिव को नेगेटिव साइड में। LED में ऑलरेडी मेंशन होता है कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है।
अब इसका डिफ्यूजर लगा देता हूँ, ये हमारा लास्ट स्टेप है। देखिए अच्छा से इस बल्ब होल्डर से मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है। अब हमारा LED bulb बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए कैसे मैंने आसानी से LED bulb को repair कर लिया है। आप भी आसानी से पाँच से दस रुपए के अंदर LED bulb को repair कर सकते हैं। अगर इसका ड्राइव ड्राइवर नहीं खराब है तो आप इसको फ्री में ही repair कर सकते हैं। तो आप कैसे इसको फ्री में repair कर सकते हैं, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना लिया है, तो पहले जाके आप उस वीडियो को देख लीजिए। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में आपको शो कर रहा होगा। तो अगर आपको मेरे इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला है तो प्लीज आप लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और एक बात, जैसा कि आप लोगों को पता है मैं वन के सब्सक्राइबर के बहुत करीब हूं, तो प्लीज आप इस वीडियो को चारों ओर फैला दीजिए जिससे कि जल्दी मैं वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट कर सकूं। तो thank you friends, I will see you next time.